Hello students and welcome back to Khatri Educare. आज का हमारे वीडियो का टॉपिक है multiplication. लास्ट वीडियो में हमने multiplication किया था विदाउट रीग्रुपिंग के लिए और उसमें उसमें हमने थ्री digit का नंबर और टू digit के नंबर को वन digit के नंबर से मल्टीप्लाई किया था। आज हम करेंगे multiplication विद रीग्रुपिंग। इसके लिए आपको दो क्वेश्चंस दे रखे हैं। सबसे पहले टू digit के नंबर को वन digit के नंबर से मल्टीप्लाई। फर्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, मल्टीप्लाई करना है 28 बाई सिक्स, तो ये दो digit का नंबर है और एक ये वन digit नंबर है। सेकंड दे रखा है मल्टीप्लाई करना है 42 को बाई नाइन, तो 42 क्या है, एक टू digit नंबर है, नाइन क्या है, वन digit का नंबर है। सबसे पहले लेते हैं ये फर्स्ट को। फर्स्ट में क्या है, मल्टीप्लाइंग करना है आपको 28 बाई सिक्स, तो ये दो, दो digit का नंबर है। तो सबसे पहले इनके प्लेसेस डिफाइन करेंगे। दो digit मतलब एक वंस का प्लेस रहेगा, एक टेंस का प्लेस रहेगा। 28, 8 को लिखेंगे वंस में, 2 को लिखेंगे टेंस में, 6 को लिखेंगे यहां पर 8 के नीचे और ये करेंगे इसको मल्टीप्लाई। अब सबसे पहले देखिए क्या करना है आपको, वंस का प्लेस, वंस के प्लेस पे 8 और 6 को मल्टीप्लाई करना है। जब आप 8 और 6 को मल्टीप्लाई करते हैं तो 8 6 48 आपको मिलता है 48। 48 क्या है, दो digit का नंबर है, वंस पे क्या है, एक digit का नंबर ही आएगा। तो ये 48 क्या है, 48 है हमारे वंस है। 48 को कैसे लिख सकते हैं, 40 वंस प्लस 8 वंस। ये 40 वंस क्या बन जाएंगे, 4 टेंस और ये बन जाएगा 8 वंस। अब 8 को लिखना है आपको ये वंस के प्लेस पे, 8 6 48, 8 को लिखेंगे आप यहां पर, और ये जो 4 टेंस है ये 4 जाएगा टेंस में एज ए कैरी। अब बारी आती है टेंस के प्लेस की। टेंस के प्लेस पे क्या है, 2 इंटू सिक्स, तो 2 सिक्स आर ट्वेल्व होता है और 12 के साथ में कैरी कितनी है, 4 है। 12 फोर आर सिक्सटीन, सिक्सटीन आप लिखेंगे टेंस के प्लेस पे और 1 आ जाएगा अब नेक्स्ट प्लेस पे। ये हो गया 100 का प्लेस। तो टोटल जो आपको आंसर मिला है 28 इंटू सिक्स, क्या मिला, 160।
eight. Next example है, मल्टीप्लाई करना है 42 को 9 से। तो क्या करेंगे, दो डिजिट का नंबर है, प्लेसेस क्या होंगे यहां पर, एक वंस का प्लेस होगा और एक टेंस का प्लेस। तो टू को लिखेंगे वंस के प्लेस में, फोर को लिखेंगे टू वंस में और फोर टेंस में। किससे मल्टीप्लाई करना है, नाइन से। नाइन को लिखा हमने यहां पर और क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। अब देखिए सबसे पहले वंस का प्लेस, वंस के प्लेस पे क्या है, टू और नाइन। तो two into nine, two into nine कितना होता है, एटीन होता है। अभी एटीन क्या है, एटीन वंस है। इसको आप कैसे करेंगे regrouping, ten ones plus eight ones. Ten ones कितना हो गया, वन टेन, ये एट वंस। अब वंस के प्लेस पे आप यहां पर लिखेंगे एट और ये जो वन टेन है ये जाएगा टेन के प्लेस पे एज ए कैरी। अब बारी आती है टेंस के प्लेस की। अब टेंस के प्लेस पे क्या है, फोर है, मल्टीप्लाई करना है नाइन से। तो देखिए क्या करना है, four into nine, four into nine कितना होता है, थर्टी सिक्स। और टेंस में कैरी कितनी है, ये वन है, तो ये टोटल कितना मिला, थर्टी सेवन टेंस। सेवन तो आप लिखेंगे ये टेंस के इधर और थ्री लिखेंगे नेक्स्ट प्लेस पे। ये तो वंस का, टेंस का और हंड्रेड का प्लेस हो गया। तो फोर्टी टू मल्टीप्लाई बाई नाइन कितना मिला, थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी एट। तो ये तो क्या हो गए थे, टू डिजिट का नंबर जो मल्टीप्लाई हुआ बाई वन डिजिट के नंबर से विद रीग्रुपिंग। अब करते हैं हम दो एग्जाम्पल है यहां पर भी, थ्री डिजिट के नंबर को मल्टीप्लाई करना है अब वन डिजिट के नंबर से। तो दो क्वेश्चन आपको क्या दिए हैं, मल्टीप्लाई करना है 458 बाई टू। तो ये क्या है, ये थ्री डिजिट का नंबर, ये क्या है, वन डिजिट का नंबर। और नेक्स्ट में दे रखा है आपको मल्टीप्लाई करना है 122 बाई सेवन, मतलब ये भी थ्री डिजिट का नंबर है और ये वन डिजिट का नंबर है। सबसे पहले लेते हैं किसको, फर्स्ट क्वेश्चन को, जहां पे आपको 458 दे रखा है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, प्लेसेस डिफाइन करेंगे। अब प्लेस क्या आएगा, वंस का प्लेस, टेंस का प्लेस और ये हंड्रेड का प्लेस। एट को लिखेंगे वंस में, फाइव को लिखेंगे टेंस में, फोर को लिखेंगे हंड्रेड्स में। मल्टीप्लाई करना है टू से, मल्टीप्लाई। अब सबसे पहले वंस का प्लेस लेना है तो एट इंटू टू, एट इंटू टू क्या होता है? सिक्सटीन होता है। सिक्सटीन क्या है? वंस है। रीग्रुपिंग में one ten plus six ones. तो वंस पे क्या लिखना है? सिक्स, और ये जो वन टेन है ये वन जाएगा टेन में एज ए कैरी। अब टेंस के प्लेस की बारी, टेंस के प्लेस में क्या है? फाइव है इंटू टू है, फाइव टू जा टेन, वन है यहाँ पर कैरी। कैरी कभी भूलना नहीं है। कितना हुआ? टेन प्लस वन इलेवन। अब ये इलेवन क्या है? इलेवन टेंस है। इसको क्या लिख सकते हैं रीग्रुपिंग में? वन हंड्रेड प्लस वन टेंस। अब टेंस में क्या आएगा? वन, ये मैंने लिखा यहां पर वन। हंड्रेड्स पे क्या आएगा? ये वन जो है हंड्रेड, ये जाएगा यहां पर एज ए कैरी। तो अब देखिए, अब हंड्रेड पे क्या है? फोर इंटू टू, ये फोर है इंटू टू है, फोर टू जा कितना होता है? एट, कैरी कितना है? वन, तो एट प्लस वन क्या हुआ? नाइन, नाइन को लिखेंगे यहां पर। तो मल्टीप्लाई जो है 458 बाई टू, उसका जो आंसर है, उसका जो प्रोडक्ट है वो क्या मिला हमें? 916 मिला। अब इसी तरह करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। अब यहां पर आपको क्या दिया है? मल्टीप्लाई 122 बाई सेवन। तो देखिए ये थ्री डिजिट नंबर, क्या करना है? प्लेसेस डिफाइन, वंस का, टेंस का, हंड्रेड्स का। अब देखिए ये टू आएगा वंस में, ये टू आएगा टेंस में, वन आएगा हंड्रेड में, मल्टीप्लाई करना है सेवन से। अब देखिए सबसे पहले लेंगे वंस के प्लेस को। वंस के प्लेस पे क्या है? टू है इंटू सेवन है, तो टू इंटू सेवन कितना होता है? फोर्टीन, टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन क्या है? वंस है। अब वंस को क्या करेंगे? रीग्रुपिंग फोर्टीन वंस को, तो one ten plus four ones. अब वंस के प्लेस पे लिख देंगे फोर, और ये जो वन टेन है ये जाएगा टेन के प्लेस पे एज अ कैरी। अब टेंस के प्लेस पे क्या है? अगेन टू इंटू सेवन है, तो टू सेवन जार फोर्टीन, और वन कैरी है प्लस वन कैरी, ये कितना हुआ? फिफ्टीन। फिफ्टीन क्या है? फिफ्टीन है टेंस। इस फिफ्टीन को रीग्रुपिंग कैसे करेंगे? वन हंड्रेड प्लस फाइव क्या आ गया टेंस का। अब टेंस पे क्या करेंगे, यहां पर लिखेंगे फाइव और जो वन हंड्रेड है ये बन जाएगा एज ए कैरी हंड्रेड के प्लेस पे। अब देखिए क्या करना है, हंड्रेड के प्लेस की बारी, हंड्रेड के प्लेस पे क्या करना है, वन इंटू सेवन, तो one into seven, one into seven कितना होगा, सेवन, कैरी है वन प्लस वन कितना मिला, एट, ये लिखा मैंने एट। तो वन हंड्रेड ट्वेंटी टू का multiplication विद सेवन क्या मिला, एट हंड्रेड एंड फिफ्टी फोर। तो स्टूडेंट्स आशा करता हूं कि आज जो हमने multiplication किया है विद रीग्रुपिंग टू digit और थ्री digit के नंबर को वन digit के नंबर से मल्टीप्लाई करना आप अच्छे से समझ गए होंगे और आपको प्रैक्टिस तो इसका करना ही है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.